नमस्कार साथियों, दरसल नेपाल की परधानमंत्रिय श्रीमान केपी शर्मा वोली जी एक कारिक्रम में, वो कारिक्रम था भानुभक्त आचारिय थे, जो 206 साल पहले पैदा हुए थे, उनका 206th anniversary मनाया जा रहा था, उस कारिक्रम में उन्होंने केपी शर्मा वोली जी ने क बयान को लेकर कि उनकी खुबा अलुष्ण भई, वहां के पूरो प्रधानमंत्री, वहां के विदेश मंत्री, वहां के सामाने नागरिक जन भारत के पूरी नागरिक उनका संपूर तरिके से विरोध किये, कि नहीं जो आपका बयान है वो गलत है, और वो किसी राजनीतिक या किसी विदेशी दबाव के कारणा पैसा बोल रहे हैं, जो कि पूरी तरीके से निराधार है, उसमें कोई तर्क नहीं है, उसमें कोई आधार नहीं है, तो इस बयान को लेकर वो शार्शा में रहे थे हैं, तो शार्शा करते हैं, नेपाल के बारे हम थोड़ी सी बेसिक भारत और नेपाल की सीमा रेखा करीब 1751 किलोमेटर लंबी है और यह सीमा रेखा निरधारित की गई थी संधिया हुई थी 1816 में बृटिश इंडिया और नेपाल की वेश में वही निरधारित की गई थी और नेपाल की जन संख्या है और उसका जो पूरा एकॉनमी चलता है लगभग लगभग परेटन से जादा चलता है जो वहाँ पे साकर माथा है यानि इसको आठेवा शेत्र और मेनुफेक्ट्रिंग थोड़ा साथ पिषड़ा हुआ है तो संभुद देश नहीं वहाँ पर पानी की कमी नहीं है WATER सोर्स बहुत भारी मातर हम वहाँ पर है पूरे पहारों से घेरा हुआ है जैसे नेपाल kind of the North North और ने अधर ने जनेसन ने बहुत बड़ा है लेकिन management वहाँ ठीक प्रकार से ने हुआ है इसलिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जिनके पास पानी की कमी कह सकते हैं या शुद्ध जो पे जल होता है उसकी बहुत कमी है वहाँ पर यानि शुद्ध जल है लेकिन जो पूरे pipeline मिशानी चाहिए अच्छे से management किया जाना चाहिए तो पाइप के जरी सभी लोगों की घर तक पानी नहीं पहुच पाया है जिससे वहाँ पे शुद्ध पानी पीने लाएक का नहीं मिल पाता है और भारत और नेपाल की वीज में सांस्कृती अगर देखें कल्चर तो बहुत ज़्यादा मैश करती है खा बिन्दी लगा जो सिंदूर होता है वह डालती है पूजा पूजा कर जो उपना यहां जो और नमस्कार करना है यह सारी चीज़ें वहां पर रहा निकी जो टिबत का कल्चर है नेपाल का कल्चर है भारत का कलचर है वह पूरा एक तरीके से सीमिलर है क्योंकि गौतमबुद जो है वो लूमबनी में ही पैदा हुए थे जो कि नेपाल का ही है और गौतम बुद्र का संबंध टिबबत नेपाल भारत इन तीनों से बहुत गहराई से हैं तो तीनों की संस्क्रिती लगभग लगभग बहुत जादा मिलती हैं और अगर भारत और नेपाल के बीच में सीमा को लिकर करके देखें तो कुछ समय पहले के शर्मावली जी ने विवात खड़ा कर दिया कि उत्राखंड का कुछ शेत्र जो है वो नेपाल का है उसने अपने संसद में पकैदे बिल पेश करके इसे अपने छाब्लान को शेatr है उसको नेपाल का हिससा बताय था लेकिन भारत कर देखेंट किया है कि नहीं वह पूरा तो पूर्द्री किसे भारत के हिस्सा हआई और जो इंडिया का मैप है उसमें दर्शाहय कि उस्वाइचि कर्यक्रम कि पिशर मगुली जी गये थे एक बयान दे दिये कि श्रुराम जी का जन्म में उवाथ यानि असली आयोद्या नेपाल में है वेर गंज में अस्थाने ठोरी तोरी वहां पर उनका जन्म हूँआ था ऐसा के श्रम मगुली जी ने दावा किया है उनका तर्क ये भी है कि क्योंकि उनका जन्म इसलिए यहां पर हम मान सकते हैं क्योंकि जो माता सीता है वो जनक पूरी की है यानिके जनक पूरी मिथला वो सब जो शेत्र है पूरा वहाँ पर माता जानकी का यानिके सीधा माता का जन्म हुआ था तो और अयोध्या जो हो नेपाल में ही छोटा सा अस्थान है जैसे और भी कहीं जैसे बैंकोग जो थाइलेंड है थाइलेंड में एक अस्थान है वाप सकते हैं दिंवा यह गांति लिए वहां पर श्र क्योंत शाणकी का जन्म पूरी में हुआ था ये शेट्र कहाँ विछ यो वीवा हुआ है शादी हुआ है np अगर आ बहुत ज़्यादा दूर रहेंगे जैसे कि भारत वाले अयुद्याम हैं और नेपाल के जनख पूरी में अगर मतासीता है तो उनके बीच में संबंध जो है समवाद जो कम्मुनिकेशन है वो नहीं हो सकता है पुराने हजारों साल पहले कि अगर बात करें तो कम्मुनिकेशन का साथन नहीं है मोबाइल फोन ऊगर ऐसा तो नहीं ही थे सवाभाविसी बात है तो कम्मुनिकेशन कैसे हुआ तो लोगों उन दोनों का विवाह कैसे हो सकता है यह उंका तर्क है लेकिंशे तर्क को तर्क टाईब का है क्यूंकि अगर वो ये चीज़ मानते हैं जोगा वि जरंग बली यह सारे आयोध्या से श्री लंका तक का पूरा यात्रा किये थे तो आयोध्या से श्री लंका इतनी हजारों किलोमेटर की यात्रा कर सकते हैं कर इतीन सवातीन हजार किलोमेटर की यात्रा कर सकते हैं तो पांसो छेसों किलोमेटर की यात्रा क्यों नहीं कर सकते है तो भी वहाँ तो होई सकता है तो उनका जो पहला तर्क था कि विशर मोगली का वो एक प्रकार से ठीक नहीं था और उनका ये भी समझना चाहिए कि अगर उनका ये कहना ही है कि श्री राम जी नेपाल में पैदा हुए थे तो अभी 2018 में शायद ग्यारम ही 2018 को भारत के प्रद संपुड़िय के बीच में बस सेवा का शुभारंग किये थे तूंको उसी समय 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 रहेए था कि अगर नेपाल में पैदा हुए है तो बस सेवा क्यों अ और हर जिले में मुनिस्पैलिटीज है और रूरल मुनिस्पैलिटीज है तो उसी में जो दूसरा प्रोविंस है उसमें का एक स्थान है जनकपुरी करीब छोटा सा एक सब कह सकते हैं कि एरिया है चोटा सा एरिया है उपनगर हम कह सकते हैं उसको करीब सौबर की किमेटर का ए मातवपादी हैं वहां से राहत जो से बीऊ lass DCBla Such जो जर्णकोरी से भियार में बुूक्सिती है भियार में दर्भंगा है मुझफर पूर है मुझफर नगर है मोति हारी शिपिर उत्रवरेश गोउज जाते हैं तो देवरिया है देवरिय से गोरख पूर बस्ति फिर आयोधिया होते हुए में इस आयोधिया में ही आ जाती है तो यह करेब पांसो सौड़ी पांसो किलोमेटर लंबा दूरी है यानि यह दूरी उतनी है जितना कि दिल्ली से लखनाव जितना दूर है उतना समझ लिजे जनकपुरी से आय नेपाल से भारत में आत्रा सुगं करेके से किया जा सकता है लेगिन के शर्म अवली जी का यह जो बयान है उनको थोड़ा सा सोचना समझना चाहिए कि वहां की जनता नेपाल की जनता बहुत ज़्यादा सम्रिद नहीं है वहां का इंफ्रास्ट्रक्शर और जो कहें कि एज कुद्ध वैनबाजी और किसी के संस्कृतिक जो बाते हैं जो किसी के निश्ता हैं किसे चेज में धार्मिक भांगाय उसको उप्षाना ठेक नहीं हैं कि केपि चर मवोलीजी तीव तेल हैं कम्योनिस्त। सथाबना होई थी उनिस्त। में उनिससुपचीस में मना जाता हैं मतरत चाहें हूँ मेर Sixth त independently समापत हैं और नेपाल में 1909 में कम्मुनिस्ट का आरम हुआ, 1995 में कम्मुनिस्ट माववदी प्रकर से में तूट गई, कम्मुनिस्ट जो है वो माववदी में तूट गई, तो कम्मुनिस्ट का इतिहास ही यही है कि वो भारत के संस्कृति को निक्चा दिखाना, भारत के संस्कृति का पापमान करना यह जा है लेकिन जहां पर श्री राम को मानने वाले हैं वहां पर किसी वाम पंथी या किसी कम्मिनिस्ट विचार धरा का वहां पर नहीं होना चाहिए यानि कि चाइना अगर इस प्रकार के बात बोलें तो दूसरी बात हो सकती है लेकिन नेबाल अगर इस प्रकार के बातें बोलें तो वो थोड़ा सा अठकता है कि नेपाल और भारत के संस्कृती पूरी तरीके से एक ही हें मैंस अगर केहना नहीं चाहिए यह जाए लेकिन अगर नेपाल भारत का होता तो समझ झी कि उत्τικर प्रिदेश का डेर सो किलोमेटर और उपर लेकर जाकर कि पूरा उत्तर प्रदेश बन जाता बिहार का शेत्र जो है डेर सो किलोमेटर गरीब और उत्तर लेकर जाकर कि पूरा बिहार बिहार बन जाता यानि कि वो आराम से बिहार उत्तर प्रदेश में आ जाते हैं उसका शेत्रफल भी जो ह तो यह सब थोड़ो समझना चाहिए कि अपनी जो इस्तदी है परिस्तदी है उसको ध्यान में रखते हुए कोई बयान बाजी किया जाए और किसी की धार्मिक आस्था को चोट नहीं पहुंचाये जाए और उनकी जो बाते हैं उसका खंडन वहां के जनता ने वहां के अन्य न विशह में फैंक दिये गए तो उसका कोई मतलब नहीं है तो इस वीडियो में बस इतना ही आप इस विशह की बारे में क्या सोचते हैं कि शर्माव अलीजी के इस बयान की बारे में आपका क्या विचार है उसको बताना हो तो बताईए जये नासकार